दस हजार रुपये महीने की एसआईपी इनकी जा रही है और दस स्कीम में Investment कर रहे हैं, एक एक हजार रुपये लगभग एक स्कीम में जा रहे हैं। तो इतनी ज्यादा स्कीम को भरना अपने Portfolio में क्या ये सही है? और साथ ही इनको घर भी बनाना है और इससे ही इन्हें फंड भी जो है एक्यूमुलेट करना है। और इसके साथ ही साथ ये जो है ना फ्यूचर कॉस्ट के बारे में बहुत ज़्यादा इनको मतलब चिंता है कि आफ्टर द इन्फ्लेशन इनकी कॉस्ट कितनी होगी। इसी के साथ एक दर्शक का मेरे पास कई बार मेल आ चुका है, कमेंट भी आ चुका है, कॉस्ट ऑफ एवरेजिंग यानी कि स्टॉक में एवरेजिंग करना कैसे काम करता है, ये इनको समझना है। एंजल वन के एक कस्टमर हैं, वहां पर इन्होंने कुछ स्टॉक्स खरीदे, फॉर एग्जांपल नहीं इन्होंने नाम भी मेंशन किया है शायद। ये बोल रहे हैं कि please can you help me in understanding how averaging works. I have been averaging Wipro shares for quite some time and when I saw share price more and started selling it off. मतलब विप्रो का शेयर काफी टाइम से ये एक्यूमुलेट कर रहे थे, जब प्राइस नीचे गया इन्होंने अपने अकॉर्डिंगली उसको ऐड करना शुरू कर दिया, लेकिन जब वो दोबारा से उसका प्राइस ऊपर गया उसको बेचना शुरू किया। इसके बाद क्या कंफ्यूजन है, ये बोल रहे हैं कि but to my surprise I checked profit and loss section and I see loss because average was taken as per share buying price if I understood it correctly. I am trying to figure out this with the Angel customer care, Angel team. Cost of averaging कैसे काम करती है? एवरेजिंग का मतलब क्या होता है? मान लीजिए कोई स्टॉक आज दस रुपए के प्राइस पर है और वो कुछ महीने बाद, एक महीने बाद या छह महीने बाद आठ रुपए पर आ गया, नौ रुपए पर आ गया, तो उसको हम उसकी जो एवरेज कॉस्ट है उसको कम करने के लिए हम दोबारा से ऐड करेंगे अपने Portfolio में। पहले मैंने दस स्टॉक खरीदे थे, पांच या दस फिर खरीद लूंगा जैसे, या फिर उससे ज्यादा खरीदूंगा क्योंकि प्राइस तो अब गिर चुका है, तो उससे जो है एवरेज कॉस्ट कम आएगी। लेकिन इसी के साथ दूसरा सिनेरियो भी हो सकता है, वो क्या हो सकता है, मान लीजिए स्टॉक बहुत फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, कुछ उसके अंदर पॉजिटिव न्यूज आ रही है। पहले मैंने वही स्टॉक दस रुपए में खरीदा था, हो सकता है छह महीने एक साल बाद मुझे उस पर और मतलब विश्वास भरोसा बढ़ गया है और कुछ ऐसी न्यूज सुनने को मिली है, तो अप साइड मूवमेंट उसमें जो लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा देखने को मिल सकता है। तो पहले दस में खरीदा था, अब यदि बारह में है, तेरह में है, पंद्रह में है, तब भी मैं उसको खरीद लूंगा। छोटा सा एग्जाम्पल के साथ आपको समझाना चाहूंगा यहाँ पर, यदि आपने कोई स्टॉक खरीदा था पहले बीस रुपए में, फिर अट्ठारह में, फिर सोलह में, फिर चौदह में, चार बार आपने खरीदा, हर बार दो दो रुपए उसकी कॉस्ट जो है कम होती रही, तो इसकी जो एवरेज कॉस्ट आएगी वो आएगी सेवनटीन रुपीज पर शेयर। इसको बोलते हैं एवरेजिंग करना, ठीक है। इसके बाद दूसरी साइड पर पहले बीस में खरीदा आपने, फिर अट्ठारह में, फिर बाईस में खरीदा, फिर आपने इक्कीस में, फिर तेईस में, इसकी कॉस्ट आएगी एवरेज निकलकर बीस रुपए अस्सी पैसे पर शेयर। तो यहां पर क्या हुआ, स्टॉक की प्राइस जो है वो एवरेज निकल कर आई है, एक बार तो अठारह पर भी खरीदा है हमने, सत्रह में भी खरीदा है, लेकिन बीस रुपए अस्सी पैसे कॉस्ट निकल कर आई है। अब जब इसको सेल करने जाओगे आप तो फीफो का जो है मेथड, फीफो कॉन्सेप्ट काम करता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। जो शेयर्स आपने पहले खरीदे थे, यदि पहले वाले सिनेरियो की बात करें तो जो बीस रुपए में पहले खरीदे थे वो पहले सेल होंगे, उसके बाद आपके जो शेयर्स की कॉस्ट ऑफ एवरेजिंग है वो कम हो जाएगी यदि आपने बाद में कम प्राइस पर खरीदा है। दूसरे केस में क्या हो सकता है, जैसे मैंने आपको बताया था पहले प्राइस कम था, फिर बाद में जो है प्राइस बढ़ते गए, लेकिन आप खरीदते गए क्योंकि आपको उस शेयर पर जो भरोसा बढ़ गया आपका, लॉन्ग टर्म के लिए आप उसको होल्ड करना चाहते हो। जब आप इस केस में बेचोगे तो उसकी जो एवरेज कॉस्ट है वो अप जाएगी, ऊपर जाएगी। तो वैसे तो ये क्वेश्चन बनता नहीं है, यदि आपने एवरेजिंग की है तो इतने शॉर्ट टर्म में आप बेच कैसे रहे हो? अब ये डिपेंड करता है, क्योंकि ये कन्विक्शन आना बहुत ज़रूरी है और जब तक ये कन्विक्शन नहीं आएगा, ये आपके अंदर नहीं आएगा माइंडसेट में, क्योंकि मैक्सिमम लोगों को मैंने देखा है, कुछ लोगों से मैं अपने मित्रगणों से भी फ़ोन पर यदि बात करता हूँ तो उनका भी यही मानना है, वो यही कहते हैं कि अरे कॉस्ट निकालना भी तो बहुत ज़रूरी है, एवरेजिंग करते हैं लेकिन पैसा निकालना भी बहुत ज़रूरी है, प्रॉफिट बुकिंग करना बहुत ज़रूरी है। प्रॉफिट बुकिंग किसके लिए करना ज़रूरी है? उस व्यक्ति के लिए करना ज़रूरी है जिसको कि लॉन्ग टर्म में स्टॉक मार्केट या फिर कंपाउंडिंग या फिर कंपनी पर भरोसा नहीं है। वो केवल चाहते हैं कि 10 लाख रुपए लगा दिए, 2 लाख रुपए लगा दिए, पचास हज़ार मिल जाएं। अरे 2 लाख लगाए थे, 50 मिल गए, आनंद है, इससे बढ़िया क्या है? पचास हज़ार रुपये मिल गए, बहुत मिल गए। क्या आप स्टॉक मार्केट में 2 लाख के 2.5 लाख बनाने आते हो, 2 लाख के 4 लाख बनाने आते हो? मैं तो नहीं आया हूं ये सोचकर। मैं स्टॉक मार्केट उन लोगों के लिए है जो 2 लाख रुपए के 20 लाख और 2 करोड़ या फिर 5 करोड़ बनाना चाहते हैं। ऐसे एग्जाम्पल पास्ट में हो चुके हैं और फ्यूचर में भी होंगे। और यदि मैं ठीक ठाक रहा, भगवान ने स्वास्थ्य ठीक रखा, तो ऐसा डेटा मैं आपको दिखाता रहूंगा आगे। तो लॉन्ग टर्म के लिए मल्टीप्लिकेशन होता है स्टॉक्स में, स्प्लिट मिलेगा, बोनस मिलेगा। कब एक स्टॉक 100 रुपए का 1000 पहुंचे, 2000 पहुंचे, 10,000 पहुंचे, किसी को नहीं पता है। केवल उसको पता रहेगा जो लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे स्टॉक्स को होल्ड करके बैठे रहेंगे, यदि जरूरत नहीं है। और यदि बहुत ज़्यादा खराब स्थिति है तो बेचना भी पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप पर डिपेंड करता है, आपको यदि प्रॉफिट बुकिंग करनी है, मेरी तरफ से कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। और मैं कौन होता हूँ भाई, मैं तो केवल जो मुझे सही लगता है वो बताता हूँ। जिन लोगों को सही लगता है आप वो बातें अपने पास रख के और इंप्लीमेंट कर सकते हो, बाकी प्लीज़ इग्नोर ही करें। आप देख लेते हैं आज का Portfolio. Portfolio भेजा मणिकांत पांडे जी ने। इससे पहले एक बात और क्लियर करना चाहूँगा, इन भाई साहब ने कई बार Portfolio भेज दिया, मेल पर भेज रहे थे, रोज इनका मेल आया 4-5 दिन तक लगातार कंटिन्यूसली। उसके बाद इन्होंने चैनल पर आकर कमेंट भी किया कि sir I have send you my portfolio several times, please review कर दीजिए, ठीक है। तो मैं अपने काम करने का तरीका आप लोगों को बताना चाहूँगा। वैसे जो पुराने हैं उनको पता ही होगा, जिसका Portfolio पहले आता है, भले वो चैनल पर कमेंट आए या फिर मेल पर मेल आए, तो जिनका पहले आता है उनका ही पहले किया जाता है। आप यदि एक दिन में एक बार करो, चाहे रोज करो, चाहे 10 बार करो, यदि मुझसे गलती हो गई, गलती किसी से भी हो सकती है, तब तो बाद में आने वाला हो सकता है पहले हो जाए भाई, उसके लिए सॉरी बोलूँगा पहले, ठीक है, तो माफ़ कर दीजिएगा। नहीं तो ऐसे मत कीजिए कि आपने आज भेजा है फिर कल फिर लगातार ऐसे भेजते रहिए। आपके अलावा 50 लोगों के Portfolio और भी पेंडिंग पड़े हैं, आप भरोसा करो या ना करो, बहुत लोगों के Portfolio पेंडिंग पड़े हुए आए हुए हैं। कुछ लोगों के Portfolio में तो कुछ ना कुछ इनकम्प्लीट डिटेल होती है, तो इसलिए वो रिव्यू नहीं किए जाते हैं। तो मैं पहले कई बार बता चुका हूं, एटलीस्ट अपनी जो स्कीम्स वगैरह हैं उसकी डिटेल प्रॉपर आप जो है रीचेक करके भेजा करिए, ठीक है। तो मणिकांत पांडे जी आपका Portfolio का नंबर आ चुका है। ये बोल रहे हैं कि मेरी एज जो है तीस साल इकतीस साल की है और मैं कोलकाता से हूँ। पिछले 3 साल से नौ हजार नौ रुपए की एसआईपी कर रहे हैं। मोतीलाल डिफेंस में एक हजार एक रुपए की अभी ऐड की है और ये मैं 2041 तक करूंगा, यानी कि 24 में है, अभी पिछले 3 साल से कर रहे हैं। तो ऑलमोस्ट इनका जो Investment टाइम होराइजन होगा लगभग 19-20 साल, राउंड फिगर में 20 साल का मान लेते हैं कि 20 साल ये अपने Investment को कंटिन्यू कर लेंगे, 21 से 41 तक ऐसे मानकर चलते हैं, 21-22 से मेरा कितना पैसा हो जाएगा। और महंगाई का देखते हुए ये भी बताएं, यानी कि इन्फ्लेशन को काउंट कर कर भी मैं आपको बताऊंगा कि आफ्टर द इन्फ्लेशन एडजस्टमेंट कितना उस पैसे की वैल्यू उस समय बन रही होगी, मोटा मोटा ये हम कैलकुलेशन देख लेंगे। मैंने सोचा है कि 2041 के बाद पचास हज़ार का SWP करूंगा और एक घर लूंगा। अब ये बड़ी कॉन्ट्राडिक्टरी बात है, एक घर लोगे 2041 के बाद घर लोगे आप, तो 2041 के बाद उस घर की कॉस्ट क्या होगी, ये इस चीज़ को मैनेज करना बड़ा टिपिकल है। इसकी कैलकुलेशन भी देखना भी बड़ा टिपिकल है, क्योंकि घर की कॉस्ट, प्रॉपर्टी की कॉस्ट 100% बढ़ी तो है ही, बिल्कुल जरूर बढ़ेगी, और इन्फ्लेशन भी यहाँ पर काम कर रहा है, उस समय इंटरेस्ट के, कैसे होगा। तो आपको एक छोटा सा, मतलब मैं अपनी तरफ से है, अगर आपकी जगह मैं होता तो मेरी अप्रोच क्या रहती, यदि मुझे घर लेना ही है और मुझे पता है कि कौन से शहर में लेना है, if I am sure कि हाँ ठीक है, मैं जैसे कि आप कोलकाता में रहते हो ना, यदि आपको पता है कि आपको कोलकाता में ही रहना है और अभी नहीं हमेशा रहना है, 20-30 साल लेना है, रहना है, क्योंकि 2041 बहुत दूर है, तब यदि घर लोगे तो वैसे कॉस्ट बढ़ जाएगी। तो मैं अभी से घर ले लूंगा, एटलीस्ट उसकी लैंड तो ले लूंगा, प्लॉट तो ले लूंगा, और साथ ही साथ कुछ ईएमआई में पैसा यदि मेरा जाएगा भी, मैं ब्याज लेकर, उसके साथ ही साथ मैं अपना जो है एसआईपी भी कंटिन्यू करूंगा, भले ही वो एक दो एसआईपी मेरी कम हो जाए। तो इससे क्या होगा कि आपकी जो प्रॉपर्टी पर कॉस्ट बढ़ेगी ना, उसको आप मैनेज कर लोगे, अभी सस्ते में ले लोगे आप, और साथ ही साथ आपके एसआईपी जो है ना उसका भी वेल्थ एक्यूमुलेट होती रहेगी। यदि आपको सही लगे तो इस तरीके से आप सोच सकते हो, क्योंकि उस समय घर की कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गई होगी, तो कहीं ऐसा ना हो कि आपकी SWP ना कर पाओ या फिर आप मकान ना ले पाओ इस पैसे से एटलीस्ट। बाकी कितना बन रहा उसके बाद आप देख लीजिएगा कि शायद आप दोनों चीज़ों को प्लान कर सकते हो या नहीं कर सकते। इसके बाद बोल रहे हैं सर जी मेरा और कोई सेविंग्स नहीं है, बस यही म्यूचुअल फंड में है, घर में कैश है इमरजेंसी के लिए, एक साल तक खा सकता हूँ। तो भाई दूसरी मिस्टेक तो आपकी ये भी है कि कुछ और Investment आपका नहीं है किसी और एसेट क्लास में, होना चाहिए। मान लीजिए एक साल तक का तो आपके पास है इमरजेंसी फंड, उसके बाद क्या? और इमरजेंसी खाने के लिए आपने प्लान कर लिया, क्या आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसी है? क्या आपके पास कुछ और नियर फ्यूचर में बच्चों के लिए, और बच्चे नहीं है तो कुछ और भी प्लान, कुछ और भी हो सकता है। कोई सिक्योर Investment है आपका जिसकी अगर ज़रूरत पड़ेगी तो उसको निकाल लोगे, भले वो गोल्ड में है, भले वो एफडी के फॉर्म में है, या कोई प्रॉपर्टी आपने लेकर डाल रखी है, तो वो भी आपको मैनेज करके चलना चाहिए। अगर मार्केट में कुछ भी हुआ, मेरा सिचुएशन जैसा भी हो, मैं एसआईपी बंद कर दूंगा एंड रिडीम नहीं करूंगा 2041 से पहले, और उसके बाद में निफ्टी लाइफ टाइम हाई पर जो है पैसा निकाल लूंगा। ऐसा बोलकर तो मुझे लग रहा है कि यू आर कंफ्यूज्ड, और आप मुझे भी कंफ्यूज कर रहे हो कि आपने Investment का टाइम पीरियड 41 तक डिसाइड कर लिया है, लेकिन आप बोल रहे हो कि साथ ही साथ, क्योंकि अब ऐसा क्यों बोल रहे हो आप, क्योंकि आपका दूसरे एसेट क्लास में और इमरजेंसी फंड के लिए आप एश्योर नहीं हो कि हाँ मेरे पास है ही है नहीं, केवल आपने ये प्लान कर लिया कि एक साल तक खाने तक का है मेरे पास, तो उसी के हिसाब से सारी चीज़ें मैनेज करनी चाहिए पहले से। आपको ये नहीं सोचना कि मुझे अपनी एसआईपी बंद करना। अब भाई कितने दिन में बंद कर दोगे? मान लीजिए आपने 2-3 साल बाद बंद करनी, और मैं तो यहाँ कैलकुलेशन दिखा रहा हूँ 20 साल की, क्या फ़ायदा होगा उससे?
ये दो तीन साल तो छोड़ो, यदि मैं पंद्रह बीस साल की कैलकुलेशन दिखा रहा हूं ना और आपने बंद कर दी पंद्रह साल में या सत्रह साल में, दो तीन साल पांच साल पहले ही, बहुत जमीन आसमान का फर्क पड़ जाएगा, क्योंकि दस साल से ऊपर जितना बढ़ोगे कंपाउंडिंग का बेनिफिट तभी मिलता है। जो Investment की कैलकुलेशन मैं आपको दिखाऊंगा ना बीस साल की वो अलग होगी और पंद्रह साल की दिखाऊंगा जस्ट आधी हो जाएगी, आधी बिल्कुल आधी से कम भी हो सकती है, ठीक है। तो इसीलिए पहले आप अपना कंफ्यूजन और अपना टाइम पीरियड जो है ना वो डिसाइड कीजिए, बिल्कुल इंश्योर कीजिए हाँ ठीक है इतना लंबा चलना ही चलना है। भले ही एसआईपी आपकी दस हज़ार की जा रही है ना, उसकी जगह आपकी आठ हज़ार जाए, सात हज़ार जाए, पाँच हज़ार जाए। अब यदि आप बीच में रिडीम कर लोगे, मान लीजिए दस साल बाद भी निकालोगे इकतालीस में, तब भी इतना पैसा बनने वाला नहीं है, कोई ज़्यादा खास लाभ नहीं होने वाला है। मेरा कहने का मतलब ये है केवल आपको एक क्लियरिटी देना कि कैसे पैसा बनता है। जो मैं यहाँ पर दिखाऊंगा आपको तो उसको देखने से कुछ नहीं होने वाला कि मैंने कैलकुलेशन दिखा दी, आप अरे हाँ ठीक है करोड़ों रुपए बनेंगे, ऐसा होगा वैसा होगा, उससे कुछ नहीं होने वाला। इनके फंड इस प्रकार से हैं, एक्सिस मिड कैप एक हज़ार एक, सब में एक एक हज़ार रुपये एक, सगुन का इनका कुछ है कैलकुलेशन की एक हज़ार एक से ऊपर नहीं बढ़ूंगा, हर स्कीम में इतनी डालूंगा, भले स्कीम मुझे दस की जगह बीस लेनी पड़ जाए। हाँ ठीक है, एक हज़ार एक कर रहे हो तो दो हज़ार एक कर दो, तीन हज़ार एक क्यों नहीं कर रहे हो भाई? एक में क्यों आप स्कीम का नंबर बढ़ाए जा रहे हो, क्या हुआ इससे? देख लेते हैं इसके लिए भी। एक्सिस मिड कैप कोई खास, हाँ ठीक ठाक फंड है, इतना अच्छा भी नहीं है लेकिन ठीक है। एक्सिस स्मॉल कैप अच्छा फंड है, quant mid cap, quant small cap, इसके बारे में बोलें कि आपको पता हाईलाइटेड है, अच्छी स्कीम है। S B I small cap ठीक है, S B I small two fifty index, क्या भाई S B I small cap में हज़ार रुपये एक हज़ार एक की एस आई पी कर रहे हो, S B I small Nifty small cap two fifty में हज़ार रुपये की एस आई पी, क्या ज़रूरत है इसकी? क्या आपको S B I small cap पर भरोसा नहीं है, या फिर आपको S B I small Nifty index जो टू फिफ्टी का है इस पर भरोसा नहीं है, या कौन से पर ज़्यादा भरोसा है? कुछ अलग से इसमें ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा वेल्थ गेन हो जाएगी एकदम से, या बहुत रिस्क आप कम कर लोगे, केवल एक टेन परसेंट आपका Portfolio ऐसे डाइवर्सिफाई करके इंडेक्स फंड में, ठीक है। Nifty small, Nippon India small cap again एक हज़ार रुपये एक, मोतीलाल ओसवाल मिड कैप एक हज़ार एक, मोतीलाल डिफेंस एक हज़ार एक, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप एक हज़ार एक, दस हज़ार दस की एस I P है। Still this is the more confused portfolio till the date I have reviewed on this channel, ठीक है। तो ऐसा गलती सुधारने की जरूरत है आपको, इतने खिचड़ी पकाने की क्या जरूरत है आपको? स्मॉल कैप कितने और रखें, एक दो तीन, इंडेक्स भी स्मॉल कैप में काउंट, इंडेक्स नहीं करता हूं, चलो काउंट, एक दो तीन चार, चार तो स्मॉल कैप हो गए, और मिड कैप एक दो तीन, तीन मिड कैप हो गए, उसके बाद एक इंडेक्स स्मॉल कैप आ गया, एक फ्लेक्सी कैप आ गया, एक डिफेंस आ गया। अच्छा, डिफेंस वाला जो फंड है इसमें यदि आपको करना ही था, भरोसा है, तो इसमें क्यों ऐड किया आपने आप अब जो है, या फिर कोई और इनमें से एग्जिस्टिंग फंड था आप नहीं कर सकते थे, तो उसको अपने फंड को कम करके उसमें अमाउंट बढ़ाना चाहिए था, या फिर डिफेंस वाले में आपको लमसम Investment करना चाहिए था। अब जो कैलकुलेशन मुझे लग रही है वो मैं आपको दिखा देता हूं। तो सारों में मिलाकर दस फंड हैं, दस हजार दस रुपए महीने की एसआईपी जा रही है, लगभग साढ़े सोलह परसेंट के रिटर्न मिलने की उम्मीद है। बहुत ही मतलब एनालाइज करने के बाद ये मैं डिसाइड करता हूं कि कितने मिलने की उम्मीद है और लोअर साइड पर रखता हूं, जिससे कि आपकी उम्मीदें बहुत ज्यादा ना बढ़ जाएं। साढ़े सोलह की जगह मैं सत्रह अट्ठारह परसेंट भी दिखा सकता था यहाँ पर, आपको लगेगा भी कि अभी तक के रिटर्न तो स्मॉल कैप जो है वो बीस बाईस से ऊपर ही दे रहे हैं हर फंड, और नए स्कीम जो है वो भी अच्छे रिटर्न दे रही हैं। स्मॉल कैप 250 इंडेक्स की जो स्कीम है वो पिछले दो तीन साल पहले लॉन्च हुई है, कमाल के रिटर्न दे रही है। ऐसे थोड़ा ना मिलेंगे हमेशा, ठीक है। तो साढ़े सोलह परसेंट रिटर्न मिलते हैं, दस हज़ार दस रुपये की एस I P अगले बीस साल तक यदि आप इसको कंटिन्यू कर लेते हो तो आपकी जेब से बीस साल में चौबीस लाख रुपए चले जाएंगे। और इस पर आपको जो वेल्थ गेन होगी वो लगभग एक करोड़ साठ लाख की होगी और फाइनल कॉर्पस आपका विदाउट एडजस्टिंग द इन्फ्लेशन लगभग मोटा मोटा एक करोड़ नब्बे लाख बन रहा है। दो करोड़ के आसपास आप जो है पहुंच सकते हो, मोटा मोटा दो करोड़ मान सकते हो। यदि आधा परसेंट रिटर्न ऊपर हो गया या फिर आधा परसेंट नीचे भी रह सकता है तो दो करोड़ राउंड फिगर में हो सकता है, इससे आपके Portfolio से बन जाए। ये विदाउट एडजस्टिंग द इन्फ्लेशन है, लेकिन यदि इन्फ्लेशन हम एडजस्ट कर दें इसमें कि महंगाई दर छह परसेंट के रेट पर मान लेते हैं, कंसिडर कर लेते हैं, तो जाएगा तो आपकी जेब से चौबीस लाख रुपए आए। लेकिन इस पर आपको जो, जो ग्रोथ मिलेगी, पहले एक करोड़ साठ लाख मिल रही थी, अब ये रह जाएगी लगभग सत्तावन अट्ठावन लाख रुपए। फाइनल कॉर्पस आपका इक्यासी लाख रुपए लगभग बनता हुआ दिखाई दे रहा है, इक्यासी बयासी लाख रुपया, यानी कि आधा लगभग, हाँ आधे से भी कम रह जाएगा। तो इन सब चीज़ों को देखकर चलिए। और जो घर खरीदने की प्लान कर रहे हो आप कोलकाता जैसे शहर में भी, I don't know what is the rate of property in Kolkata, लेकिन बड़ा शहर है वो भी, तो प्रॉपर्टी महंगी ही होगी। इंटीरियर में कहीं छोटे शहर में रह रहे हो तो आजकल भी पचास लाख, चालीस पचास लाख से कम तो कुछ आता ही नहीं है। और उस समय अस्सी लाख या फिर एक करोड़ नब्बे लाख भी उसको मान लो, दो करोड़ भी, तो एक घर की कीमत उस समय दो करोड़ हो गई होगी आराम से। जो आज की डेट में पचास लाख का है ना, तो आराम से उस समय तक दो करोड़ का हो गया होगा। तो आप सोचकर देखिए कि आपको कौन सा जो है स्ट्रेटजी काम करनी चाहिए, क्या अभी आप प्लॉट या लैंड या मकान अभी लेना चाहिए और एसआईपी को कैसे आपको मैनेज करना है। तो जितना मेरी समझ में आया मैंने उस प्रकार से आपका Portfolio रिव्यू कर दिया है। और जो पहले सवाल था एक व्यक्ति का फीफो और एवरेजिंग का, उसके भी जवाब देने की कोशिश की है। Still you are confuse then you can send me again the mail, और आप कमेंट भी कर सकते हो, मैं उस पर दोबारा से फर्दर कुछ स्टडी के साथ जो है वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। चलिए मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।